नमस्कार, मैं हूँ, अरे क्या कर दिया? नमस्कार, मैं हूँ गजानन वर्मा। कक्षा ग्यारह के लिए विषय अनिवार्य हिंदी, पुस्तक आरो, पाठ का नाम विदाई संभाषण, लेखकार बाल मुकुंद गुप्त। आज हम इस पाठ चौथे का पाठ तीसरा पढ़ेंगे। इस पाठ को तीन पार्ट में बांटा गया है। तीसरा पार्ट चल रहा है। तो हम चर्चा करे थे कि इससे पूर्व इस पाठ में चर्चा की गई थी कि किस प्रकार से आप यहाँ आए हैं, आपकी दशा पर यहाँ के लोगों को घृणा आती है और आप इस देश को छोड़ करके अब जा रहे हैं, आपका पतन हो गया है। आपने पीछे मुड़कर देखा होगा कि आपका पतन हो गया है। पतन इसलिए हो गया क्योंकि यहाँ आने के पश्चात भी आपने ऐसा अच्छा कोई काम नहीं किया, ऐसा अच्छा काम नहीं किया जिसके कारण आपको याद किया जा सके। आप जब पहली बार वायसराय बने तो हो सकता आप में त्रुटियाँ रह गई हो, आप में कमियाँ रह गई हो, लेकिन जब आप दोबारा वायसराय बने तो आपको विचार करना चाहिए था, आपको सोचना चाहिए था कि मैं कुछ ऐसा करके जाऊँ कि यहाँ के जन, यहाँ के लोग मुझे याद करें, क्योंकि आपके हाथ में सत्ता थी, आपके हाथ में ताकत थी। आपने दो बार वायसराय रहने के वायसराय रहने के पश्चात भी कुछ नहीं किया। आप खाली हाथ आए थे, खाली हाथ जा रहे हैं। न आपको यहाँ सम्मान मिला, इस देश के अंदर आपको इस्तीफा देना पड़ा और आपको अपने देश में बुला लिया गया। वहाँ जाने के पश्चात वहाँ के लोग भी आपका सम्मान नहीं करेंगे, क्योंकि आपने सम्मान जैसा एक भी कार्य नहीं किया। अब देखिएगा इस पाठ का तीसरा जो पार्ट है उसको हम पढ़ेंगे। माय लॉर्ड, एक बार अपने कामों की ओर ध्यान दीजिए। आप किस काम को आए थे और क्या कर चले? आप यहाँ क्यों आए थे और क्या आपने जिस काम के उद्देश्य से आपको बुलाया गया था आपने पूरा किया? शासक प्रजा के पीछे कुछ तो कर्तव्य होता है। जो राजा होता है, जो शासक होता है, वो प्रजा के पीछे प्रजा के बारे में कुछ तो सोचता है, लेकिन आपने प्रजा के बारे में नहीं बल्कि अपने साथियों के बारे में सोचा। ये बात आप निश्चित मान मानते होंगे, सो कृपा करके बतलाइए, क्या कर्तव्य आप इस देश की प्रजा के साथ पालन कर चले? क्या आँख बंद करके मनमाने हुक्म चलाना और किसी की कुछ न सुनने का नाम ही शासन है?
अरे शासन इसी को कहते हैं क्या कि जो मनमाना तरीका अपनाए, अपनी मर्जी से कुछ करे, आँख बंद करके जैसा मन में आए वैसा करे, मनमर्जी करे, किसी की बातें सुने नहीं, किसी को कुछ आंके नहीं, ऐसी स्थिति को, ऐसी व्यवस्था को क्या शासन कहते हैं? शासन का अर्थ होता है जिस सीट पर, जिस गद्दी पर, जिस स्थान पर अगर राजा या शासक बैठे तो वह अपने साथ साथ जनता का भी ख्याल करता है कि जनता मुझे पसंद करती है कि नहीं करती है, मैं जो ये काम कर रहा हूँ क्या सही है। उन्होंने सिर्फ अपने साथियों के बारे में विचार किया, जनता और प्रजा का कभी उनके मन में ख्याल तक नहीं आया। इसलिए उन्होंने सारे काम जो किए जनता के खिलाफ किए। क्या प्रजा की बात पर कभी कान न देना, उनको दबाकर उनकी मर्जी के विरुद्ध जिद से सब काम किए चले जाना ही शासन कहलाता है। अर्थात जब कभी जनता ने जब गलती की, उनकी गलती के बारे में विचार किया और आवाज़ उठाई तो आपने अपनी मनमर्जी से उनके विरुद्ध कार्रवाई की और उनकी आवाज़ को आपने दबा दिया। एक काम तो ऐसा बतलाइए जिसमें आपने जिद छोड़ करके प्रजा की बात पर ध्यान दिया हो। अरे एक काम तो ऐसा बताओ कि आपने जनता की बात सुनी हो और आपने अपनी जिद को त्याग दिया हो। जिद को त्याग करके जनता के भलाई के बारे में जनता की कोई बात आपने सुनी है, ऐसा आप कोई एक काम बता करके बताइए। एक काम तो बताइए कि आपने जिद छोड़ दी और जनता की बात, जनता की बातों को ध्यान में रखते हुए आपने कोई अच्छा काम किया है। ऐसा कोई एक काम आप बता दीजिए। एक काम भी आप बता देंगे तो हम मान लेंगे कि वास्तव में आपने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन आपके पास में ऐसा कोई काम नहीं है। केसर और जार भी घेरने घोटने से प्रजा की बात सुन लेते हैं, पर आप एक मौका तो बताइए जिसमें किसी अनुरोध या प्रार्थना सुनने के लिए प्रजा के लोगों को आपने अपने निकट फटकने दिया हो। अरे कोई ऐसा मौका बताइए, ऐसी कोई बात बताइए कि जिस प्रकार से कि थोड़ा तो आप फीलिंग करें, थोड़ा सा बताइए कि किस प्रकार से आपने कोई अच्छा काम किया है। एक तो बताइए कि आपने जनता की बात सुनी हो, पर आप एक मौका तो बताइए जिसमें किसी अनुरोध या प्रार्थना करने के लिए प्रजा के लोगों को आपने अपने निकट फटक न दिया हो और उनकी बात सुनी हो। नादिर शाह ने जब दिल्ली में कत्ले आम किया था तो आसिफ जहान के तलवार, यहाँ दे रखा है। केसर क्या चीज़ है? रोमन तानाशाह जूलियस सीजर के नाम से बना शब्द तो शब्द जो तानाशाह जर्मन शासकों ने नौ सौ बासठ से लेकर के अठारह छिहत्तर तक के लिए प्रयोग हुआ था। जार यह भी जूलियस सीजर से बना शब्द है जो विशेष रूप से रूस के तानाशाह शासकों सोलहवीं सदी से लेकर उन्नीस सौ सत्रह तक के लिए प्रयुक्त होता था। इस शब्द का पहली बार बुल्गेरियाई शासक 913 में के लिए प्रयोग हुआ था। अब देखिए नादिर शाह सोलह से लेकर सत्रह और 1736 से लेकर सत्रह तक ईरान के शासक रहे। अपने तानाशाही स्वरूप के कारण नेपोलियन ऑफ़ पर्सिया के नाम से भी जाने जाते थे। पानीपत के तीसरे युग में अहमद शाह अब्दाली को नादिर शाह ने ही आक्रमण कर भेजा था, आक्रमण करने भेजा था। देखिए, गले में डालकर प्रार्थना करने पर उसने कत्ले आम उसी दम रोक दिया, पर आठ करोड़ प्रजा के गिड़गिड़ाकर अनुविच्छेद न करने की प्रार्थना पर आपने जरा भी ध्यान नहीं दिया। अर्थात यहाँ की आठ करोड़ जनता थी, उनकी बातों पर आपने थोड़ा भी ध्यान नहीं दिया। इस समय आपकी शासन अवधि पूरी हो गई। जिस काम को आप करना चाहते थे, जो आप आपको काम सौंपा था, उसका कुछ तो समय था, वो धीरे धीरे आपका समय समाप्त हो गया। तथापि बंग विच्छेद किए बिना घर जाना आपको पसंद नहीं आए। अर्थात आपने यहाँ रहते रहते बंगाल का विभाजन किया और बंगाल का विभाजन जब तक आप नहीं किया, बंगाल का विभाजन आपने जब तक नहीं किया, तब तक आपको चैन नहीं पड़ा। अर्थात आपने इस बंगाल का विभाजन करके कौन सा अच्छा काम किया? वैसे तो आपने कोई काम अच्छा किया ही नहीं, लेकिन आपने इस बंगाल का विभाजन भी क्यों किया? तथापि बंग विच्छेद कर बिना घर जाना आपको पसंद नहीं है। नादिर से भी बढ़कर आपकी जिद है। क्या समझते हैं कि आपकी जिद से प्रजा के जी में दुख नहीं होता? क्या आप समझते हैं कि आपने जो काम किया है उससे प्रजा दुखी नहीं होगी? आप विचारिए तो एक आदमी को आपके कहने पर पद न देने से आप नौकरी छोड़ जाते हैं। इस देश की प्रजा को भी यदि कहीं जाने की जगह होती तो क्या वह नाराज होकर इस देश को छोड़ने जाते? यहाँ की प्रजा ने आप, आपकी जिद पर फल यही देख लिया। आपकी जिद थी, इस जिद के कारण यहाँ की प्रजा ने आपकी जिद के कारण आपका फल देख लिया, आपने जैसा किया वैसा पाया। उसने देख लिया कि आपकी जिद जिद के इस देश की प्रजा को पीड़ित किया। आपकी जिद के कारण यहाँ की जनता, यहाँ की प्रजा बहुत ज़्यादा पीड़ित हुई, बहुत ज़्यादा परेशान हुई। लेकिन आपके मन में इस तरह के विचार कहाँ आते हैं? आपको भी उसने कम पीड़ा न दी, यहाँ तक कि आप स्वयं उसका शिकार हुए। यहाँ की प्रजा वह प्रजा है जो अपने दुख और कष्टों को, कष्टों की अपेक्षा परिणाम का अधिक ध्यान रखती है। वह जानती है कि संसार में सब चीज़ों का अंत है। आपने उनको कष्ट दिया, आपने उनको दुखी दिया, आपने उनको दुख दिया, लेकिन यहाँ की प्रजा जानती है कि समय आने पर इंसान के जीवन में दुख हट जाते हैं, दुख संसार में हट जाते हैं। जो आपने दुख और कष्टों की अपेक्षा परिणाम का अधिक ध्यान दिया, वह जानती है कि संसार में सब चीज़ों का अंत है, दुख का समय भी एक दिन निकल जाएगा। इसी से सब दुखों को झेल कर पराधीनता सहकर भी वह जीती है। माय लॉर्ड, इस कृतज्ञता की भूमि की महिमा आपने कुछ न समझी और न यहाँ की दीन प्रजा की श्रद्धा भक्ति अपने साथ ले जा सके, इसका बड़ा दुख है। यहाँ के लोगों की पीड़ा को आपने नहीं समझा, यहाँ के लोगों की पीड़ा का विचार आपने कभी नहीं किया। इसलिए अब आप यहाँ से जा रहे हैं तो आप अपने साथ में कोई अच्छा कर्म, अच्छा काम साथ में लेकर नहीं जा रहे हैं। आप जैसे आए थे वैसे ही जा रहे हैं। बल्कि आप आए थे तब तो थोड़ी आपकी इज्जत थी, लेकिन अब आप यहाँ से छोड़ करके अपने देश जा रहे हैं तो आपकी इज्जत थी उतनी इज्जत भी आपकी नहीं रही। अर्थात आप ना आते तो ज़्यादा अच्छा होता, आपकी इज्जत बरकरार रहती, कुछ तो पता रहता, किंतु जब आप जा रहे हैं तो आपकी इज्जत ना के बराबर हो गई, क्योंकि आपने ऐसा कोई काम किया नहीं। इस देश के शिक्षितों को तो देखने की आपकी आँखों का ताब नहीं। अनपढ़ गूँगी प्रजा का नाम कभी-कभी आपके मुँह से निकल जाया करता है। उसी अनपढ़ प्रजा में नर सुल्तान नाम के एक राजकुमार का गीत गाया जाता है। एक बार अपनी विशद विशद एक बार अपनी विपद, विपद में दुख, दुख के कई साल सुल्तान ने नरवरगढ़, मतलब नरवरगढ़, नरवरगढ़, नरवरगढ़ नाम के एक स्थान में काटे थे। आपने नरवरगढ़ के एक स्थान में काटे थे। वहाँ चौकीदार से लेकर उसे एक ऊँचे पद तक काम, पद तक काम करना पड़ा। जिस दिन घोड़े पर सवार होकर वह उस नगर से विदा हुआ, नगर द्वार के बाहर आकर उस नगर को जिस रीति से उसने अभिवादन किया था वह सुनिए, क्योंकि वह व्यक्ति वहाँ आया। सुनिए, उसने आँखों में आँसू भरकर कहा, प्यारे नरवरगढ़, मेरा प्रणाम ले। आज मैं तुमसे जुदा होता हूँ, तुम मेरा अन्नदाता है। आपकी विपद, आपकी अपनी विपद के दिन मैंने यहाँ काटे, तेरे ऋण का बदला मैं गरीब सिपाही नहीं दे सकता। भाई नरवरगढ़, यदि मैंने जानबूझकर एक दिन भी अपनी सेवा में चूक की हो, यहाँ की प्रजा की शुभ चिंता न की हो, यहाँ की स्त्रियों को माता और बहन की दृष्टि से न देखा हो, तो मेरा प्रणाम न ले। अर्थात उसने कहा कि मैं यहाँ के लोगों का भला नहीं किया हो, माता स्त्री को बहन नहीं कहा हो, माता और बहन का मैंने सम्मान नहीं किया हो, तो मुझे मेरा जो प्रणाम, मैं आपको जो प्रणाम कर रहा हूँ, ये प्रणाम मेरा स्वीकार न करे, मेरा प्रणाम न ले, नहीं तो प्रसन्न होकर एक बार मेरा प्रणाम ले, मुझे जाने की आज्ञा दें। माय लॉर्ड, जिस प्रजा में ऐसे राजकुमार का गीत गाया जाता है, उसके देश से क्या आप भी चलते समय कुछ संभाषण करेंगे? अरे भाई, इस तरह से जाते समय भी इस तरह की बात की गई, तो जाते समय अपने मुखमंडल से, जाते समय आप अपने मुख से कुछ बोलेंगे, इस तरह के गीत गाएँगे। उसके देश से क्या आप, आप भी उसके, हाँ, उसके देश से क्या आप भी चलते समय कुछ संभाषण करेंगे? क्या आप कह सकेंगे, अब आगे भारत, मैंने तुमसे, मैंने तुझसे सब प्रकार का लाभ उठाया और तेरी बदौलत वह शान देखी। अरे जाते समय कम से कम आप यहाँ भारत में रहे तो भारतीयों के लिए कुछ तो बोलो कि यह भारतीयों, आपकी बदौलत मैंने ऐश आराम की ज़िंदगी जी, अपने जीवन को आनंद में बिताया। क्योंकि आप तो दूसरे देश के निवासी है, यहाँ के लोगों ने आपको कितना सम्मान दिया, आपने उनके साथ में कितना अत्याचार किया, लेकिन जाते समय एक बार बोल देते कि यहाँ की बदौलत, इस देश के कारण मुझे वो सम्मान मिला, वो ताकत मिली, वो काम करने का मौका मिला। एक बार तो कम से कम इतना अवश्य बोलते। जो इस जीवन में और कहा, अभाग्य भारत, मैंने तुझसे सब प्रकार का लाभ उठाया और तेरी बदौलत वह शान देखी, जो इस जीवन में असंभव है। तूने मेरा कुछ नहीं बिगाड़ा, पर मैंने तेरा, तेरे बिगाड़ने में कुछ कमी नहीं की। संसार के सबसे पुराने देश, जब तक मेरे हाथ में शक्ति भी, शक्ति थी, तेरी भलाई की इच्छा मेरे जी में न थी। अब कुछ शक्ति नहीं है जो तेरे लिए कुछ कर सकूँ। शक्ति थी तब तो किया नहीं, अब मेरे पास में ताकत भी नहीं है, मेरे पास शक्ति भी नहीं है, अब मैं आपके लिए कुछ कर सकूँ। पर आशीर्वाद करता हूँ, पर आशीर्वाद करता हूँ कि तू फिर उठे और अपने प्राचीन गौरव और यश को फिर से लाभ करे। मेरे बाद आने वाले तेरे गौरव को समझे।
आप कर सकते हैं, आप ऐसा कर सकते हैं और ये देश आपकी पिछली सब बातें भूल सकता है, पर इतनी उदारता माय लॉर्ड में कहाँ। देखिए, ये कहना चाह रहे हैं कि किस प्रकार से आप देश में आ गए, देश, इस देश के कारण आपको कितना प्रेम, सम्मान, ताकत, वो कुर्सी मिली, जो कि आप विदेशों में गए, उन विदेशों के अंदर भी आपको इतनी ताकत, इतनी शान शौकत नहीं मिली जो आपको यहाँ शान शौकत मिली। ठीक है, आप भारत में आए, आपने भारतीयों के पक्ष में, यहाँ के लोगों के हित में कुछ नहीं किया, किंतु कम से कम ये तो समझिए, इस देश में आपको सम्मान मिला, ताकत मिली, पद मिला, सब कुछ मिला। आप जाते समय कम से कम ये तो कह सकते हैं कि इस देश के कारण इस देश में मुझे बहुत प्यार, सम्मान मिला। तो कम से कम जाते समय इस देश की भलाई के बारे में कम से कम दो शब्द तो तुम कह सकते हो, किंतु आपके मुंह से इस देश की भलाई के लिए एक शब्द भी बाहर निकल नहीं रहा। इसका अर्थ हुआ कि आप अपनी जुबान से, अरे इस देश को छोड़ करके आपको जाना पड़ रहा है, आप जाओगे, जाना पड़ेगा, क्योंकि आपने अच्छा काम किया नहीं। ऐसी स्थिति में यहाँ आपको इस्तीफा देकर जाना पड़ेगा। लेकिन कम से कम जाने से पूर्व यहाँ के लोगों की भलाई के बारे में, देश की भलाई के बारे में आपने यहाँ अन्न खाया है या जीवन यापन किया है। अरे कम से कम जहाँ अन्न खाया है, जहाँ जीवन यापन किया है, जहाँ समय बिताया है, उनके बारे में कुछ शब्द तो कम से कम बोल दो, जिसके कारण आपकी इज्जत बची रहेगी। किंतु फिर भी क्या है, इनके बारे में कुछ नहीं बोलते हैं। अभाग्य भारत के बारे में कहा, अभाग्य भारत, मैंने तुमसे प्रसन्न होकर के पूरा लाभ उठाया, ये शान शौकत देखी, ये कुछ तो बोल दो, किंतु नहीं बोल रहे। इस कारण से लेखककार ने इनके बारे में कहा, आप आए थे सम्मान, भारत में सम्मान पाने के लिए, इतने साल रहने के पश्चात भी आपको इस देश में सम्मान नहीं मिला, क्योंकि आपने कोई सम्मान का काम, कोई अच्छा काम आपने किया ही नहीं, जिसके कारण आपको सम्मान मिले। इस देश में आपको सम्मान नहीं मिलेगा, इस देश को छोड़ करके आप अपने देश में चले जाएंगे तो भी आपको वहाँ सम्मान नहीं मिलेगा। कारण, क्योंकि आपने एक भी काम अच्छा नहीं किया, क्योंकि आपको तो इस देश के अंदर आने के कारण, आपका अच्छा काम न होने के कारण आपको इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया। अगर आप अच्छा कर्म करते तो आपको इस्तीफा देने के लिए यहाँ की सरकार, यहाँ की व्यवस्था मजबूर नहीं करती। जिस प्रकार से आप यहाँ के लोगों के चहेते नहीं बने, यहाँ के लोगों पर आपने राज नहीं किया, बल्कि सत्ता का राज किया। अगर आप यहाँ के लोगों का साथ लेकर के चलते, आनंद बहुत आता, आपके सम्मान में यहाँ की जनता पलक पावड़े बिछा देती, आपके सम्मान में यहाँ की जनता सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए तैयार हो जाती। आपके जाने के बाद आपको ये यहाँ की जनता बहुत याद करती, किंतु याद क्या करे, आपने एक भी काम अच्छा नहीं किया, जिसके कारण आप इस देश को छोड़ कर के जा रहे हैं। तो इस देश के बारे में आपने भी कुछ नहीं कहा, क्योंकि आपके पास कहने को क्या है, बतलाने के लिए आपके पास कुछ नहीं है। आपने सिर्फ सत्ता में चूर होकर सत्ता का दुरुपयोग किया। आपने वही किया जो कि अंग्रेजों के हित में है। कभी भी आपने जनता की आवाज़ को नहीं सुना। अगर जनता अपनी बात को आपके सामने रखती है तो आपकी जिद, आपकी जिद के कारण आपने उनकी आवाज़ को दबा दिया। अब यहाँ की जनता है वो तो अपनी बात को प्रकट करना चाहती है। अरे जिसको आप राजा कह सकते हैं, जिसको वायसराय कह सकते हैं, वो एक तरह से जनता का संरक्षक होता है, जनता का पिता होता है। उनकी बातें सुनकर के अगर काम करेंगे तो जनता का आशीर्वाद हमेशा उनके साथ होता है। आप भी अगर अच्छा काम करते तो जनता के चहेते बन जाते, किंतु आपने ऐसा नहीं किया। Thank you. Okay, आज ये पाठ यहीं संपन्न होता है, फिर बाकी कल। Thank you. Okay, bye.